हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में lehsooni Palak Paneer कैसे बनाया जाता है। एकदम इजी रेसिपी आपको बताने वाला हूं और इस तरह से आप palak paneer बनाएंगे ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा खाने में। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक गुच्छी पालक की ली है। इसका जो वेट है वो 700 ग्राम है। पालक की जो जड़ें होती है ना, उनको आपने काट देना है और जो पत्ते पत्ते होते हैं उनका आपने यूज़ करना है। तो ओके देखिए इस तरह से डंठल को हटा दीजिए और ये जो पत्ते हैं ना, इनको आपने छांट लेना है। केवल इनमें घास वगैरह रहती है या फिर इनमें केवल ना पीले पत्ते रहते हैं। तो ओके देखिए इस तरह से ना पालक के अंदर से पीले पत्तों को आपने हटा देना है। कोई भी मोटा डंठल हो उसको भी निकाल दीजिएगा। तो ये दूसरा काम हो गया। अब तीसरा जो काम है वो आपने पालक को अच्छी तरह से धोना है, खुले पानी में धोना है इसमें, क्योंकि मिट्टी रेत वगैरह बहुत ज़्यादा रहती है। और इसमें एक चम्मच नमक डाल दीजिएगा, इससे जो मिट्टी रेत रहती है ना वो अच्छी तरह से निकल जाती है। तो कम से कम 3 से 4 पानी से आपने पालक को धो लेना है ताकि इसके अंदर जो रेत वगैरह होती है ना अच्छी तरह से निकल जाए यहाँ पे। तो पालक को यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से धो लिए। अब इसके बाद आपने पालक को ब्लांच करना है। तो एक बर्तन में पानी को बॉईल कर लीजिए और उबलते हुए पानी में आपने एक छोटा चम्मच इसमें चीनी ऐड करनी है। चीनी के साथ आप पालक को बॉईल करेंगे, आपके पालक का जो कलर है एकदम ग्रीन रहेगा। तो गैस की फ्लेम हाई कर दीजिए और इसको ना कितनी देर आपने पालक को बॉईल करना है, जब इसमें एक बॉईल आ जाएगा और पालक का जो कलर है थोड़ा सा चेंज हो जाएगा और उतनी ही देर आपने इसको बॉईल करना है। ज़्यादा देर बॉईल करेंगे इसके न्यूट्रिएंट तत्व होते हैं ना वो खत्म हो जाते हैं, तो ज़्यादा देर आपने इसको पकाना नहीं है। तो मैंने इसमें हरी मिर्च ऐड कर दी है तीखा करने के लिए। और ये देखिए यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम हाई रखी है और यहाँ बबल्स आना शुरू हो चुके हैं। गैस की फ्लेम बंद कर दीजिए, इसको छान लीजिए। छानने के बाद इसको ना ठंडे पानी से ठंडा कर लीजिए ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस है यहीं रुक जाए। और ठंडा करने के बाद इसके अंदर जितना भी पानी रहेगा ना उसको अच्छे से निचोड़ देना है। तो जल्दी से ठंडा करने से इसका जो कलर है ना वो डार्क नहीं होता है, तो साथ साथ में इसको आपने ठंडा कर देना है। पानी निचोड़ के इसको ग्राइंड करेंगे, जितना थिक आपका पालक का प्यूरी रहेगा ना उतना ही कम आपको इसको पकाने में टाइम लगेगा। तो ओके देखिए यहाँ पे मैंने पालक को ग्राइंड कर लिया है। इस तरह से आपका जो पालक का पेस्ट है वो बनके तैयार हो जाएगा। इसके बाद आपको तड़का लगाने के लिए यहाँ पे 2 प्याज, थोड़ा सा लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का यूज़ करना है। जो प्याज है इसको आप फाइन चॉप कर लीजिए या फिर आप इसको लंबा लंबा भी काट सकते हैं। तो इस तरह से प्याज में कट लगाइए, वन बाई टू कीजिए, वन बाई टू करके आपने इसको ना एक बराबर कटिंग इसकी कर लेनी है। तो दोनों प्याज को देखिए यहाँ पे मैंने चॉप कर लिया है। जो यहाँ पे हरी मिर्च है उसको भी आपने इसी तरह से काट लेना है। तो यहाँ पे अगर आप ज़्यादा ही बारीक मिर्ची काटना चाहते हैं बीच में कट लगा सकते हैं। तो मिर्च को भी मैंने बारीक काट लिया है। जो अदरक है इसका बाहर का छिलका आपने उतार देना है। पहले आप इसको स्लाइस में काटिए, स्लाइस में काटने के बाद इसको इकट्ठा करके पकड़िए, जूलियन कटिंग करनी है और फिर आप इसको फिर से इकट्ठा करके पकड़ेंगे। तो इस तरह से आप अदरक को ना फाइन चॉप कर सकते हैं। तो अदरक की कटिंग भी हो गई। जो लहसुन है, लहसुन को आपने देखिए इस तरह से चाकू से ना चॉप कर लेना है या फिर आप लहसुन को कूट के भी डाल सकते हैं। तो हम इसी तरह से लहसुन को चॉप करते हैं देखिए नाइफ की सहायता से। अब इसके बाद आपको पनीर चाहिए होगा। तो यहाँ पे मैंने देखिए 300 ग्राम पनीर लिया है, साथ में थोड़े से हरे मटर का भी मैं यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपके पास मटर ना हो तो इनको स्किप कर दीजिए, सिर्फ पनीर का ही यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए पनीर को आपने थोड़े से बड़े बड़े क्यूब्स में यहाँ पे काट लेना है।
बड़े पीस यहाँ पे मैंने तो किए ताकि जब हम पनीर को फ्राई करें वो टूटे ना, छोटे पीस करते हैं ना वो टूट जाते हैं फ्राई करते टाइम में। इसके बाद आपने कढ़ाई लेनी है, डेढ़ से दो चम्मच आपने इसमें ऑयल के ऐड करने हैं। ऑयल जैसे गर्म हो जाएगा, एक छोटा चम्मच आप इसमें साबुत जीरा ऐड कीजिए। जीरे को अच्छी तरह से आपने चटकने देना है ताकि इसका फ्लेवर एक्टिवेट हो जाए। फिर आपने इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करना है। तो जो मैंने लहसुन लिया था पूरे का यूज़ यहाँ पे मैंने नहीं किया है, हम ऊपर से ना अलग से तड़का लगाएंगे तभी अच्छा फ्लेवर आता है गार्लिक का। तो लहसुन को आपने मीडियम फ्लेम यहाँ पे पका लेना है। lehsooni Palak Paneer बना रहे हैं, लहसुन का यूज़ थोड़ा सा ज़्यादा कीजिएगा और पालक में वैसे भी लहसुन से अच्छा टेस्ट आता है। फिर आपने इसमें बारीक कटवा प्याज ऐड कर देना है और गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है। हाई फ्लेम में प्याज को तब तक पकाना है जब तक प्याज का कलर यहाँ पे लाइट गोल्डन ब्राउन होना शुरू ना हो जाए और कंटिन्यू आपने पलटा चलाते रहना है। तो अब देखिए प्याज का कलर यहाँ पे चेंज हो चुका है। इसके बाद आपने इसमें ना अदरक और हरी मिर्च ऐड कर देनी है और अदरक और हरी मिर्च को भी प्याज के साथ मीडियम फ्लेम में आपने पका लेना है। तो लास्ट में जब प्याज अच्छे से पकना शुरू हो जाता है तो आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू लो कर देनी होती है, तभी सारे प्याज में एक जैसा कलर आता है। अब देखिए प्याज का कलर यहाँ पे लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसके बाद आपने इसमें पालक का पेस्ट ऐड कर देना है, पानी का यूज़ नहीं करना है। जो मिक्सी ग्राइंडर जार से पालक चिपको रह जाएगा उसको ना अच्छे से पलटे से निकाल लीजिएगा। पानी डालेंगे तो आपको ना पालक को ज़्यादा देर पकाना पड़ेगा और जितनी ज़्यादा देर आप पालक की भुनाई करेंगे ना उतना ही उसका कलर ना चेंज होता चला जाता है। तो पालक को मैंने तड़के के साथ मिक्स कर लिया है और इसको ना आपने कितनी देर भूनना है, कम से कम चार से पाँच मिनट तक इसको पका लीजिए। और इसके साथ में आधा चम्मच आपने यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड करना है, थोड़ा सा जीरा पाउडर ऐड कीजिए, थोड़ी सी आपने कसूरी मेथी ऐड करनी है। ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं किया जाता है जो पालक की डिशेज बनाई जाती है। मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और इनको भी थोड़ी देर यहाँ पे पका लीजिए पालक के साथ में। अब यहाँ पे पता कैसे चलेगा पालक अच्छी तरह से पक चुका है। जब ये पक जाता है ना ये कढ़ाई को छोड़ना शुरू कर देता है। फिर आपने इसमें नमक ऐड करना है, तो नमक आपने लास्ट में डालना है इसमें और नमक के साथ थोड़ी सी चीनी ऐड करनी है, बिल्कुल थोड़ी सी, और इनको भी अच्छी तरह से ना पालक के साथ मिक्स कर लीजिए। तो देखिए मुझे यहाँ पे पाँच से छः मिनट हो चुके हैं पालक को पकाते हुए और कलर एकदम यहाँ पे ग्रीन ही है इसका। तो इसको इतना तो पकाना पड़ता है ताकि पालक का जो कच्चा टेस्ट होता है ना वो ख़त्म हो जाए। देखिए पालक को मैंने अच्छी तरह से पका लिया है। फिर आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं और यहाँ पे एक कप मैंने पानी का ऐड कर दिया है। अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। एक कप आपने पानी का और ऐड कर देना है और गर्म पानी का आपने यूज़ करना है, ठंडा पानी डालना है। तो ये देखिए पालक की जो ग्रेवी है बन के तैयार हो चुकी है। इसके बाद आप ना गैस की फ्लेम चाहे बंद कर दीजिए। अब आपने इसमें ना पनीर ऐड करना है, थोड़ा सा लास्ट में ना गरम मसाला पाउडर स्प्रिंकल कर दीजिएगा, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। एक पैन लेना है, थोड़ा सा ऑयल ऐड कीजिए, थोड़ा सा साथ में आपने बटर ऐड करना है और गैस की फ्लेम ना मीडियम टू हाई कीजिए। बटर को आपने अच्छी तरह से यहाँ पे मेल्ट कर लेना है। जैसे आपको लगेगा बटर मेल्ट हो चुका है, जो आपने लहसुन बचाया होगा ना वो यहाँ पे लहसुन ऐड कर देना आपने।
और बटर के साथ में ना लहसुन को पका लीजिए थोड़ी देर में। थोड़ी देर जैसे इसका जो मॉइस्चर लहसुन का ख़त्म हो जाएगा, फिर आपने इसमें पनीर ऐड कर देना है। तो बटर और लहसुन के साथ पनीर को शैलो फ्राई करेंगे ना, बहुत ही बढ़िया पनीर में फ्लेवर आएगा। हल्का सा नमक स्प्रिंकल करना है, थोड़ी सी रोस्ट की कसूरी मेथी डालेगा और साथ में आपने थोड़ी सी ना लाल मिर्च का पाउडर ऐड करना है। अब आपने गैस की फ्लेम ना हाई करनी है। हाई फ्लेम में आपने पनीर को ना यहाँ पे शैलो फ्राई करना है, लो फ्लेम में नहीं पकाना है। लो फ्लेम में पकाने से पनीर हार्ड हो जाता है और खाने में उतना अच्छा उसका टेस्ट भी नहीं आता है जब वो हार्ड हो जाता है। देखिए पनीर का कलर चेंज हो चुका था। थोड़े से मैं इसमें हरे मटर ऐड कर रहा हूँ और हरे मटर को भी मिक्स कर लीजिए। फ्रोज़न मटर का यहाँ पे मैंने यूज़ किया है। ये देखिए मैंने कितनी तेज़ गैस रखी है। वैसे फ्रोज़न मटर को पकाने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि वो पहले ही पके होते हैं, बट इनको थोड़ा सा शैलो फ्राई करेंगे ना पनीर के साथ में तो इनका भी जो टेस्ट है ना बहुत ही बेहतरीन हो जाता है। तो ओके देखिए पनीर का कलर अच्छी तरह से चेंज हो चुका था। इसके बाद आपने पनीर को ना पालक में ऐड कर देना है और पालक के साथ पनीर को अच्छी तरह से यहाँ पे मिक्स कर दीजिए। गैस की फ्लेम आपने एकदम लो रखनी है क्योंकि हमने पालक में पानी ऐड कर दिया है। जब पालक की ग्रेवी पतली हो जाती है ना तो छींटे मारना शुरू कर देती है और लो फ्लेम में पालक पनीर को ना अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। पनीर भी गर्म है, ग्रेवी भी देखिए गर्म हो चुकी है। अब लास्ट में आपने इसमें ना क्रीम ऐड करनी है। क्रीम ना हो, दूध की मलाई होती है घर में, उसको अच्छी तरह से विस्कर से फेंट के डाल सकते हैं। तो यहाँ पे दो से तीन चम्मच आप इसमें क्रीम के ऐड कर दीजिए और क्रीम को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो इस तरह से अभी palak matar paneer बना के देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ। Thank you.